ये बहुत बड़ा दिन हैं, मेरे लिए भावुक पल हैं, ये यादगार पल हैं, समर्णिय हैं, मैं भारत की मा महीम राश्चुपती जी को, भारत सरकार को, और विशेश तोर पर पधान मंत्री नरिंदर मोदी जी को, क्योंकि उनकी विजन का हिस्सा है, जो उन्होंने निर् भारत रत्न से नवाजा है, तीन अवोर्ड दिये गये हैं, खास्तोर से चौधी चरन सिंग जी को जो सम्मानित किया है, बहुत बड़ा संदेश, पूरे देश में गया है, देश की भावनाएं, इस सरकार के इस फैसले से जुड़ा हुआ है, जुड़ी हैं, और ये साबित के व्यक्ति, इतने बड़े राजनीता, बड़े-बड़े पदों पे रहते हुए, उनके लिए जिनोंने जीवन परियंत संहर्ष किया, एतिहास एक निड़ने लिए, जिनका प्रभाव आज भी कमेरा वर्ग, किसानी और मजदूरी कर रहे हैं, लोगों पर पढ़ता है, च कमरपन भाव के कारण हो पाया, तो मैं फिर कोटी-कोटी धन्यवाद देता हूँ, अब भार विर्ग करता हूँ, जो आज मुखेदारा में लोग नहीं है, उनकी हिम्मद बढ़ाने का फैसला, आज भार सरकार में लिया है, पूरे देश में सभी चौदी साब को मानने वाल में लोगों के लिए खुशी की पल है, मैं चौदी अजी सिंग जी को भी याद करता हूँ, यह उनका सपना था, और इसलिए मैं कहता हूँ, दिल से, मोदी जी को विशेश तोर से धन्यवाद राबाद, कि आपने आज चौदी अजी सिंग जी का अधूरा सपना पूरा किय जैन जी इस फैसले को चुनावी बताया जा रहा है, चाहे वो चौदी चरन सिंग जी की बात करें, या बीवी नर्सिमाराओ की बात करें, और खास दोर पे चौदी चरन सिंग जी को भारत रतन देने के बारे में कहा जा रहा है कि एक चुनावी फैसला है, लोग सबाद जाराओं कितनी सीट मिल रही हैं ये कोई मसला ही नहीं आज को फैसला लिया गया है जो पीडी दर पीडी याद रहेगा चौधी चरण सिंग के वेचारिक द्रिश्टिकोन को उनके संगर्शों को उनके किये गए कार्यों को हमेशा जिन्दा रखने वाला फैसला है और ये छो आज की बात नहीं है और क्या आपको लग रहा है कि इस वक्त आप जिस तरीके से भार्टेशनता पार्टी या जो शुष निदित्र है उसको अब थांक्यू बोल भी रहे हैं क्या पहली जो सरकारें थी उनमें ये किसान के प्रती इतना संभाव नहीं था कि वो देश सकते जी इतना संता परने characterize एक नए आक़िवी रहे हैं कुछी लोगों के मुख्धारा में रहे हैं हमेशा से उन्हेक हात में पैसलिल लिए गए उन्हें इक माद्यम से पैसलिए लिए गये हैं और अब एन न्य भारत में यी सारी चीज बदलती दिख रहे हैं पहले कि मैं उनका भी सुवागत करता हूँ, जिन जिन ने समर्थन किया जो इस पैजले के साथ हैं और जो चौदी साथ के लंबी यात्रा में, जीवन यात्रा में उनके संगर्षों के साथ रहे हैं, उन सब को बधाई देता हूँ, ये अकेली कोई हमारी जीत नहीं, ये सब क जीत है, और श्रे सब को जाना चाहिए, जो आपने बात पूछा के कॉंग्रिस में पहले निन्ने ने लिया जा, मैं तो अंदर से जानता हूँ, कितनी बार चौदी अजी सिंग जी के मन में बात उठी, कितने बार उन्होंने प्रयास किये, बहुत मुश्किल से फिर एक जानता हूँ, कितने गदगद हुए थे चौदी अजी सिंगी उस पैसले, आज अगर चौदी अजी सिंगी जिन्दा होते, कितने परसंद होते, इन में अच्छी तरह समझ सकता हूँ. तो मतलब ये जैन्दी ये मानने कि आभा भाते आंता पार्टी के साथ, उनके शर्तों के अनुसार उनको जोइन करेंगे और फिर आप वजिटी में चुनाब की बात करना, आज के दिन के महतों को छोटा करना होगा, ये दिन, ये पल बार बार नहीं आते, और इस जशन में सब लोग शामिश है, जो मैं इतनी बड़ी बढ़ाई दे रहा हूं, पदानमंदी जी ने आज वो फैसला लिया, जो साबित करता है कि देश के मोल भावना और चिर्पर को समझते हैं, चौदी चलन सिंग जी के हर एक अनुआय की दिल को जीतने का काम आज मोदी जी ने किय करना हुआ हुए, जिस समय पे मेरी भावना होती है, उस अनुरूप परिसीत्यों के अनुरूप एनुरूप अपनी बात रखता हूं मैं कहता हूं, राजनीती में जो विपक्ष बात कहता है उसे भूल जाना चाहिए, जो सरकार बात रखती है याद रखना चाहिए तो कोई कसर रह गए बता इतना बड़ा फैसला लिया हुए अगर आप सीटों की कोई बात ना मैं आपके साथ करूँगा ना में किसी पदानमंत्री और सरकार में शामिल लोगों के साथ बैठके करूँगा बीजीपी के किसी वेक्टी के साथ किसान समाज के लिए खास पर फश्चन उत्रफरदेश की बात करें जिस तरह से चौनी बीजी को भारत करती बिला है लेकिन क्या इससे अगनीवीर का मुद्दा खतम हो जाता है क्या इससे किसानों की मांग जो जिस पर आप लगातार संगर्श करते रहते वो मुद्दा खत हो जाता है इसका आप क्या जवाब हैं कि अभी जो सोला तारीक और मार्च में जो किसान अंदुलंग होने वाले जिसको लेकर आप अंचार चलनी आपके शिर्टर से किसान बिल्ली कुछ करने क्यारी कर रहा है क्या आप उन से बात्चीत करेंगे कि नहीं आप वीजेवी प एक हल नहीं निकाला जाता कि सारी समस्य आज तक जो हो फिर खतम हो जाये समाप हो जाए और आगे कभी होए ना तो ये एक सथर्थ प्रयास होता है भारत सरकार का जो किसानों के प्रति जो उनके भाव हैं गाओं के और कमेरावर के प्रति जो उनकी इच्छाएं हैं जो समर्पन हैं जो इच्छा शक्ती है आज उसे उन्होंने परदर्शित किया है और लोग हिम्मत ले सकते हैं इस प्रियास किये उनकी बात भी मानी जाएंगे तैंक अखिलेश यादव जी ने बयान दिया था उनका कहना यह था कि पता नहीं जैन जी क्यों जा रहे हैं शायद उन पर कोई मजबूरी रही होगी या उन पर कोई कई अब मेने बात पड़ी दलों को खा सामर्थ है कोई बात को काठ नहीं रहा हूं जो और बात से लेकिन मैं यह कहता हूं के सरकार ने आज जो निन्ने लिया है वह दिल जीता है तुक्ष और दने की बात नहीं है मेरे तरफ से लटू झीनिर्स